होटल मेनेजमेंट की क्या हाकिकत है और होटल मेनेजमेंट करने से southern माइटने का डिग्री का क्या रौल है तो बहुत सारे एसे कन्फिूजन है इसमें क्या काम रहता है तो इन क्लियर कर दो होटल मैंजमेंट के अंदर छुट्टी कभी फिक्स नहीं होती है अगर अपर पर आपको इस व्यांता है क्या आप अपनी मर्ची से अचानक ली लएक शुट्टी लेना जाए तो वो एकदम नहीं मिलती है थोड़ा रूल यहां पर इस्तिक्ट होते हैं तो यहा आपको वहाँ पर बताना होता है तब जाके आपको छुटी मिलती है और most of festival पर आपको छुटी नहीं मिलती है क्योंकि festival पर ज्यादा बिजी ज्यादा यहां पर डूटी होती है और maximum आपकी 14 गंटे 13 गंटे भी डूटी हो सकती है तो अगर आप इस लाइन में आना चाहते हैं तो यह चीज भी आप ध्यान रखें क्योंकि टाइमिंग का यहां पर काफी इसू रहता है आप अगर अपनी personal life को काफी enjoy करना चाहते हैं लाइक 8 14 गंटे भी होती है तो यह according to schedule रहता है तो यह भी चीज आप ध्यान रखें एक सबसे बड़ा सवाल बार बार माइंड में आता है हर student क्या आता है हर हम करने वाले student क्या आता है कि इसमें काम क्या रहता है starting कैसी हो दिए क्या value रहती है इसमें तो मैं आपको clear कर दूँ में आपको खाना खिलाना होता क्या खाना खिलाने का sense है कि बहुद्र आपको कहना पड़ेगा पानी आपको सब करना पड़ेगा बहुत सारे काम ऐसे तो यह अपने काम ऐसे आते हैं जो आपको करने पड़ेंगे एक और प्रॉब्लम माइंड में बहुत ज्यादा आती है लाइक कि हमने अगर बैचलर डिग्री कर लिए और हमारे पास नहीं तो हम इसमें जॉब ले सकते हैं गया तो बिलकुल ले सकते हैं आप जॉब बिदाउट अगर आपन अगर आपके पास एक साल का तो बहां पर आपको ज्यादा इंपोड़ेंट दिये जाएगा एक कंपनी के अंदर क्यूंकि आपके पास प्रक्टिकली एक्स्पिरेंस है तो बहां पर आपको मतलब ऐसा नहीं सोचना है कि मेरे पास हमें डिगरी नहीं है तो मैं जॉब नहीं कर सकता एक होटल के अंदर प्रक्टिकली नॉलेज या एक अच्छे एक्सपिरेंस की ज्यादा वैलू होती है तो अगर आपने डिगरी नहीं भी किये तब भी आप एक हगीकत है होटल मेनेजमेंट की आप क्योंकि बहुत सारी ओप्स नहीं पूरी दुनिया के अंदर लिंडिया के अंदर बहुत सारे ओप्सेन हैं बहुत सारे नहीं जो आपको कर सकते हैं एक अच्छा केरियर आप बना सकते हैं तो यह new decision आ लीजिए कि आपने होटल मेनेजमेंट करना इंडिया के लिए या आपने बिदेश में जौब करनी होटल मेनेजमेंट कर गे और किसी भी टापिक पर आपको वीडियो चाहिए तो आप मुझे कमेंट सेक्से में बताइए अगर वीडियो पसंद आई होगी तो एक लाइक तो बनता है पकी तैंकी सो मच पर वाचिंग इच वीडियो और लाव यू अल्व आल